द्रौपदी मुर्मू का अपमान किया है सीधे तौर पर BJP सरकार
बिल्कुल वहाँ अपमान किया है, एक बार नहीं हजार बार अपमान किया है। क्या आपने देखा था राम मंदिर में उस, उन, उसके राम मंदिर के उद्घाटन के समय आपने मुर्मू जी को वहाँ देखा था? नई संसद भवन बनी तब क्या आपने उनको वहाँ देखा था? और अब सर्वोच्च जो सम्मान भारत रत्न से जब आडवाणी जी को नवाजा गया है, तब क्या आप मुर्मू जी को बैठने का समय नहीं दिया इनको? क्या आप भी बैठ जाइए, या, या अगर वो खड़े हैं तो उन दोनों को क्या इतना समझ नहीं था कि वो खड़े होके ये, ये पद को लें?
कह रहे विपक्ष पे।
अहंकार में चूर चूर है ये इस वक्त, उसे पता नहीं है कि देश में चल क्या रहा है। अरे हिम्मत है क्या नरेंद्र मोदी जी राजनीति छोड़ सकते हैं क्या? सम्मान देती है कांग्रेस पार्टी, भेदभाव नहीं करती जिस तरीके से ये भेदभाव करते हैं। अरे ये वो लोग हैं जो शेड्यूल कास्ट दलित भाइयों पर पेशाब करने का काम करते हैं। क्या बात कर रहे हैं आप? आपने प्राइवेटाइजेशन करा, मगर बताओ कितने लोगों को रोजगार दे दिए प्राइवेटाइजेशन करने के बाद? आप कहते हो पकौड़ा तलना रोजगार है। अरे शर्म आनी चाहिए नरेंद्र मोदी जी, शर्म आनी चाहिए अमित शाह जी। आप अपने बच्चों को आईपीएल में सेक्रेटरी बना देते हो और आप गरीब के बच-, गरीब को बोलते हो कि पकौड़े तलना भी रोजगार है। शिक्षा के जहाज बड़े शौक से डुबाए जा रहे हैं, स्कूलों को बंद करके लोग रैलियों में बुलाए जा रहे हैं। तो कब तक फ्री के राशन का मजा लेता रहेगा ये आम, आम आदमी? तेरे बच्चे जिस्म से नहीं दिमाग से अपाहिज बनाए जा रहे हैं। देखिए, मैं ये कहना चाहता हूँ आपके चैनल के माध्यम से सभी लोगों को कि नरेंद्र मोदी जी को आदिवासी हो, चाहे वो हमारे दलित भाई हों, चाहे इस देश की महिला हो, उनको कोई लेना देना नहीं है।
हाँ। हम्म।
रीज़न क्यों, आज आपको बड़ा आश्चर्यचकित हो रहा होगा कि आडवाणी जी को सबसे बड़ा सम्मान देने गए। पहली बात तो आप नोटिस करना कि आडवाणी जी का मुंह कैसा उतरा हुआ है, कोई फ़र्क नहीं है उनको, दो चाहे मत दो।
हम्म।
भारत रत्न, जबकि भारत रत्न एक ऐसी चीज़ है जिसको मिलता है बहुत अपने आप को गौरवान्वित महसूस करते हैं।
एनर्जी।
आडवाणी को कोई मतलब नहीं है, पहली बात।
हम्म।
अच्छा, दूसरी बात, इस देश का प्रधानमंत्री जिस पद पे बैठा हुआ है, मुझे लगता है उनसे बड़ा पद तो हमारे इस देश का मतलब जो राष्ट्रपति है उनका है।
हम्म।
राष्ट्रपति जी खड़ी हैं और वो बैठे हुए हैं, आडवाणी जी भी खड़े हैं। पहली बात तो आडवाणी जी को भी खड़ा होना था और खुद अटल, खुद आपके नरेंद्र मोदी जी को भी खड़ा होना था, मगर वो बैठे रहे और हंसते रहे और तालियां बजाते रहे।
हम्म।
आप मुझे बताइए उसके बाद वो फोटो कैसे वायरल हो रही है, देख रहा, देखा होगा आपने। यहाँ तक कि उनके पास इतना भी समय नहीं था कि हमारे देश की राष्ट्रपति मुर्मू जी को बोल दें कि आप आप भी बैठ जाइए।
हम्म।
नहीं, उनके सामने कोई कैसे बैठ जाए? ये कोई नया नया मुद्दा नहीं है। आपको पता होना चाहिए, जब देश का संसद भवन जब बना था, आप बताइए क्या देश की राष्ट्रपति वहां मौजूद थी?
हम्म।
बता दीजिए आप। थोड़ा पीछे जाइए, अभी ज्यादा दिन पुरानी बात नहीं है, थी वहां पे।
लेकिन मुर्मू जी खुद नहीं बोलती।
पहले सुनिए, रुका, पहले मुझे बोलने दीजिए।
हाँ।
उसके बाद अभी हाल ही में, अभी महीना दो महीना भी नहीं हुआ होगा, राम मंदिर का उद्घाटन हुआ है। क्या आपको देखने को मिला? हमारे सर्वप्रथम हमारे देश की राष्ट्रपति जी मुर्मू जी वहाँ मौजूद थी? बताइए आप। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, और जो वीडियो सुन रहे हैं, क्या आपने देखा था राम मंदिर में उस, उन, उसके राम मंदिर के उद्घाटन के समय आपने मुर्मू जी को वहाँ देखा था? नई संसद भवन बनी तब क्या आपने उनको वहाँ देखा था? और अब सर्वोच्च जो सम्मान भारत रत्न से जब आडवाणी जी को नवाजा गया है, तब क्या आप मुर्मू जी को बैठने का समय नहीं दिया इनको? क्या आप भी बैठ जाइए? या या अगर वो खड़े हैं तो उन दोनों को क्या इतना समझ नहीं था कि वो खड़े होकर ये, ये पद को लें? बताइए आप।
कह रहे विपक्ष पे।
अहंकार में चूर चूर है ये इस वक्त, बिल्कुल।
हाँ, मोदी जी। हाँ।
और मैं कहना चाहता हूं, जब ये आए थे आपने देखा होगा बहुत शोर था, मोदी जी आ रहे हैं, मोदी जी आ रहे हैं। अब सबको पता लग चुका है, जो उस वक्त शोर था ना, आज वो चोर चोर वाला काम हो रहा है। आज इस देश में चोरी वाला काम हो रहा है।
हम्म।
आप समझिए चोरी वाला कैसे काम हो रहा है, समझो आप। इलेक्ट्रल बॉन्ड से अट्ठाईस हजार तीस इलेक्ट्रल बॉन्ड बरामद हुए।
हम्म।
आप समझिए एक अरब पैंसठ, लगभग एक अरब पैंसठ खरब अट्ठारह करोड़ दस लाख निन्यानवे हजार रुपए के इलेक्ट्रल बॉन्ड बरामद हुए। कहाँ है ये पैसा, बताइए कहाँ है? इस देश का युवा इंतजार कर रहा है कि दो करोड़ रोजगार अब तो दे दो, मगर हो क्या रहा है इस देश के अंदर? ना ना महंगाई पर कोई बात करते, महिलाओं का उत्पीड़न दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है।
हम्म।
और जहां से नरेंद्र मोदी जी आते हैं, गुजरात, चालीस हजार से ज्यादा महिलाएं वहां लापता हैं, गायब हैं। क्यों? मैं पूछना चाहता हूं क्यों? इस देश के प्रधानमंत्री को कोई मतलब नहीं है, महिलाओं से कोई मतलब नहीं है।
हम्म, अच्छा सुनिए, लेकिन विपक्ष जिस प्रकार से घेर रहा है, ये वही विपक्ष है जो कल तक बीजेपी सरकार आरोप लगा रही थी कि इनको ये बात पच नहीं रही है कि आदिवासी समाज से संबंध रखने वाली महिला राष्ट्रपति बन गई है।
आप मुझको बताइए, महिलाओं को सम्मान कांग्रेस पार्टी ने दिया है हर वक्त।
हम्म।
आप मुझे बता दीजिए कि हमने, चाहे महिला हो चाहे मुस्लिम समाज हो, जो आज इन्होंने बांट दिया है, दंगे करा दिए, हमने सम्मान हम जो कांग्रेस पार्टी ने दिया है, अगर इन्होंने दिया हो तो मुझे बता दीजिए आप।
आपको पता होना चाहिए, मैं मंदिर की बात कर रहा हूं, अभी मंदिर का ज्यादा मुद्दा हो रहा है, हमारा आस्था का विषय, मगर फिर भी मैं आज मंदिर पे बात करूंगा।
हम्म।
आप बताइए, स्वामी नारायण भगवान का मंदिर अक्षरधाम जब बना था, आपको पता होना चाहिए उस वक्त देश का प्रधानमंत्री कौन था। मैं जनता से पूछना चाहता हूं, जब अक्षरधाम मंदिर बना था उस वक्त देश का प्रधानमंत्री कौन था? एक सिख समाज, श्री मनमोहन सिंह जी थे।
हम्म।
पता होना चाहिए उस वक्त देश का राष्ट्रपति कौन था, बताइए आप।
लेकिन आप लोग मुद्दे से भटक रहे हैं, आप आदिवासी के मुद्दे पे आ ही नहीं रहे हैं।
मैं, मैं आपको, आप मेरी बात सुनो। देखिए,
क्या आदिवासी समाज को उठाने का काम बीजेपी सरकार ने नहीं किया है? हाँ या ना, और सीधा जवाब चाहिए जयप्रकाश जी मुझे।
क्या, क्या, क्या बोला आपने?
क्या आदिवासी समाज को, दलित समाज को, ओबीसी समाज से आपत्ति है विपक्ष को?
क्या आपत्ति है?
हाँ,
आप मुझको बताइए क्या आपत्ति है?
मैं आपको बता देना चाहूंगी कि बीजेपी की आईटी सेल ने हाल फिलहाल में एक सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल किया जिसमें कहा गया कि मल्लिकार्जुन खड़गे जी, क्योंकि वो दलित समाज से आते हैं इसलिए उनका अपमान किया जाता है।
नरेंद्र मोदी जी ने यह कहा था, एक बात और भी कही थी, वो मैं आपको बता दूं कि गांधी परिवार के बाद अगर राष्ट्रीय अध्यक्ष किसी को बना दे तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा।
हम्म।
क्या आप भूल गए? राष्ट्र, आप मुझको बताइए क्या भूल गए? राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी को बनाया कांग्रेस पार्टी ने, गांधी परिवार ने। आप मुझे बताइए क्या नरेंद्र मोदी जी राजनीति छोड़ सकते हैं क्या? सम्मान देती है कांग्रेस पार्टी, भेदभाव नहीं करती जिस तरीके से ये भेदभाव करते हैं। अरे ये वो लोग हैं जो शेड्यूल कास्ट दलित भाइयों पर पेशाब करने का काम करते हैं। क्या बात कर रहे हैं आप? मैं, मैं बता देना चाहता हूं देश की जनता को, आज महिलाओं का उत्पीड़न कितना बढ़ रहा है।
हम्म।
ये देश के राजनेता महिलाओं का उत्पीड़न करते हैं। बताइए कुलदीप सिंह सेंगर किस पार्टी का है? चिन्मयानंद किस पार्टी का है? बता दीजिए। और भी तमाम वीडियो वायरल हुई हैं, आप लोगों को पता होना चाहिए, मगर आज सब भूल गए।
हम्म।
देश इस वक्त गड्ढे में जा रहा है। बात होनी चाहिए रोटी कपड़ा और मकान, बात होनी चाहिए इस देश में डेवलपमेंट की, बात होनी चाहिए महंगाई की, बात होनी चाहिए इस देश का सत्तासी परसेंट युवा बेरोजगार है, उसकी पर बात होनी चाहिए।
हम्म।
मगर आज बात क्या हो रही है बताइए आप? क्या आप आम चूस के खा रहे हो? क्या आप बटुआ रखते हो? आप अट्ठारह अठारह घंटे काम करते हो? और देश का मीडिया, दुख की बात यह है कि आज नहीं तो कल सरकार बदलेगी।
जिस तरीके से आपने इस मीडिया को कहना चाहता हूं मैं, जिस तरीके से आज आपने सवाल पूछना इस सरकार से बंद कर दिया, ये कहीं ना कहीं अपने आप को लिप्त करने वाली बात है। आप बताइए।
हाँ, अच्छा आपको हम बताना चाहेंगे कि इस बीच में राहुल गांधी की जब भारत जोड़ो न्याय यात्रा चल रही थी, उन्होंने कहा जल जंगल जमीन की लड़ाई लड़ रही है कांग्रेस।
बिल्कुल।
क्या अब जातिगत जनगणना पर खास तौर पर वो ध्यान दे रहे हैं, दलित समाज पे, ओबीसी समाज पे, बहुजन समाज पे ध्यान दे रहे हैं, कितना असरदार होने वाला है चौबीस चुनाव में ये सब?
देखिए, आप ये गलत कह रहे हैं।
हाँ।
आज ध्यान नहीं, हम शुरू से ध्यान देते हुए आए। जब जब कांग्रेस की सरकार रहती तब जब ध्यान दे रहे, मगर इस सरकार ने 10 साल के अंदर सब कुछ बर्बाद कर दिया। इसलिए राहुल जी ने बोला कि जो इस देश में कांग्रेस पार्टी ने, चाहे वो दलित वर्ग हो, चाहे वो एसटी हो, चाहे ओबीसी हो, सब पर ध्यान कांग्रेस पार्टी ने दिया है।
हम्म।
और हाँ, आप याद रखिए, मैं कहना चाहता हूं, पकड़ पकड़ के लोगों को रोजगार दिए, नौकरियां दी सरकारी। आज बता दीजिए इन, इन्होंने कितनी नौकरियां दी हैं, कितने खाली पद आज तक ये भर नहीं पाए। नौकरी देने की तो दूर की बात है, नई नौकरी, मगर खाली पद ही नहीं दस दस सालों में भर पाए ये। बताइए आप।
अच्छा, आप मुझे वो लिस्ट बता दीजिए जरा कि जहां जहां आदिवासी और दलित समाज का अपमान किया है बीजेपी सरकार ने।
बहुत जगह किया है, मैं बता दूं आपको, बहुत जगह किया है।
हम्म। हाँ।
आप सबसे पहले मुझे एक बात बताइए, सबसे पहले आपने कहा जल जंगीन, जल जंगल जमीन, आज बताइए हसदेव जंगल छत्तीसगढ़ में पता होगा क्या हो रहा है, क्या हो रहा है।
हम्म। हम्म। जंगल जमीन। हम्म। हाँ बिल्कुल।
पहले क्या होता था, एक पेड़ जब काट दिया जाता था उसके बदले दस पेड़ लगाए जाते थे। आज देखिए पूरा जंगल काट दिया जा रहा है, और किसके लिए? अडानी के लिए। क्यों? आखिर क्या सरकार की मजबूरी है? आखिर मोदी की क्या मजबूरी है? मैं पूछना चाहता हूं। आज देश में आचार संहिता लग रही है, आचार संहिता के बाद इस जो सरकारी एजेंसियां हैं उनको निष्पक्ष जांच करनी चाहिए, उनको इस वक्त निष्पक्ष कार्रवाई करनी चाहिए।
हम्म।
मगर आज भी वो अपने आप को मतलब ऐसा समझ रहे हैं कि नरेंद्र मोदी हमें हटा देगा, हमें क्या कर देगा। अरे आज आप बताइए, सुप्रीम कोर्ट तक को भी उन्होंने दरकिनार कर रखा है सरकार ने।
हम्म।
बताइए, ये तो धन्यवाद कहना चाहता हूं मैं चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ जी का कि जिन्होंने, जिनके डर से नरेंद्र मोदी जी को भी थोड़ा सा नींद नहीं आती।
हम्म। अच्छा, आपको लगता है कि द्रौपदी मुर्मू का अपमान किया है सीधे तौर पर बीजेपी सरकार ने?
बिल्कुल वह अपमान किया है, एक बार नहीं हजार बार अपमान किया है।
हम्म।
ये तो तीन बार मैंने आपको बता दिया। अब सोचिए, आज भी अगर मैं बता दूं सत्यपाल मलिक जी की रिपोर्ट क्या थी, आपको पता होना चाहिए।
हम्म।
सत्यपाल मलिक जी कौन थे? भारतीय जनता पार्टी के नरेंद्र मोदी जी से पहले के नेता है ना, आप मुझको बताइए कि उन्होंने क्या बोला है कि राष्ट्रपति जी जिससे पहले मिलने से पहले वो चिट्ठी या उनकी आ, मिलने से पहले पहले BJP के दफ्तर में जाती है, प्रधानमंत्री के दफ्तर में जाती है कि हाँ मुर्मू जी को पहले यहाँ मिलना है, इनसे मिलना है, इनसे नहीं मिलना।
हम्म।
अरे निष्पक्ष तो हो ही नहीं रहा कुछ भी।
आप कह रहे हैं कठपुतली की तरह उनका इस्तेमाल।
बिल्कुल सब जनता को दिखाने के लिए कि हमने हमने आ, मतलब आदिवासी को राष्ट्रपति बनाकर बनाया है और उसका श्रेय ले रही है।
हाँ, आदिवासी समाज। हाँ।
आदिवासियों को भी पता है आज देश में क्या हो रहा है। आज कितने आदिवासी लोग बताओ रोजगार दे दिए इन्होंने, बताइए आप। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आंकड़े बता दीजिए।
हम्म।
इन दस सालों के अंदर अगर दो करोड़ तो दूर की बात है, पचास लाख भी अगर क्रॉस हो गए तो मैं आपका गुनहगार हूं। बताइए आप, बता दूं मैं आपको। अरे इनकी नीयत नहीं है, इनकी नीयत नहीं है।
हम्म।
मैं बता दूं, आज शिक्षा कितनी महंगी कर दी, आपको पता है महंगी करने से क्या मतलब है? सोचिए आप, क्योंकि गरीब का बच्चा जब शिक्षा तक पहुंच नहीं पाएगा तो रोजगार नहीं पा पाएगा वो, इसलिए शिक्षा महंगी कर दी। बताइए, इससे पहले पेट पे जीएसटी किसने लगाई है? कौन सा प्रधानमंत्री जिसने लगाई है? अरे खुद अटल बिहारी वाजपेयी थे तब भी ऐसा काम नहीं हुआ जितना घिनौना काम ये सरकार कर रही है।
हम्म। तो आपको लगता है 24 में आदिवासी समाज मुंह तोड़ जवाब देगा BJP?
मुंह तोड़ जवाब तो हर समाज देने वाला है, हर समाज।
हाँ।
आज जनता की जेब में पैसे नहीं रहते। मैं बता दूं आपको, बच्चे बोलते हैं अपने माँ बाप से कि हमें ये दिला दीजिए, हमें वो दिला दीजिए, मगर माँ बाप की गुंजाइश नहीं होती कि उनको वो चीजें प्रोवाइड करा दें। अरे अच्छे स्कूल कॉलेज में भी आप एडमिशन नहीं करा सकते आज आज के समय, इतनी महंगी कर दी इन्होंने शिक्षा भी। और दूसरी बात मैं बता दूं आपको बार बार कि आज बहुत माँ बाप ऐसे होंगे जो मेरी वीडियो सुन रहे हैं, अपना पेट काट काट के बच्चे को पढ़ाते हैं, अपनी जरूरतें खत्म करके बच्चों को पढ़ाते हैं कि बच्चे को पढ़ा दूं, मगर उस वक्त भी उनको ये गारंटी नहीं होती कि मैं पढ़ा तो रहा हूं मगर मेरा बच्चा नौकरी लग जाए तो। सब कुछ प्राइवेटेशन कर दिया। मुझे बताओ, प्राइवेटेशन करके आपने प्राइवेटेशन करा, मगर बताओ कितने लोगों को रोजगार दे दिए प्राइवेटेशन करने के बाद? आप कहते हो पकौड़ा तलना रोजगार है। अरे शर्म आनी चाहिए नरेंद्र मोदी जी, शर्म आनी चाहिए अमित शाह जी।
हम्म।
आप अपने बच्चों को आईपीएल में सेक्रेटरी बना देते हो और आप गरीब के बच, गरीब को बोलते हो कि पकौड़े तलना भी रोजगार है। तो मैं पूछना चाहता हूं, अपनी जबान पे कायम हो तो सबसे पहला अमित शाह जी, आप अपने बेटे को आईपीएल पद से पहले इस्तीफा दिलवा के आप पकौड़े तलवाइए एक बार, जरा जनता को बताइए क्या हाँ, मैंने मेरा बेटा तल पकौड़े तल रहा है, बता दीजिए आप। अरे कोई बता रहा हूं, अगर कोई भी माता पिता ठेला भी लगा देते हैं ना तो ये सरकार उस ठेले को भी हटा देती है और पैसा मांगती है कि पैसा ले आओ, मंत्री ले आओ, चाहे वो एमसीडी के ज़रिए हो, चाहे एनडीएमसी के ज़रिए हो, चाहे सी पीडब्ल्यूडी के ज़रिए हो, हर जगह ऐसा चल रहा है।
हम्म, आज अच्छा अभी भी क्या दलितों का बहुजनों का जो है शोषण किया जा रहा है?
कितनी बार किया जा रहा है? पेशाब कर देते हैं, मार देते हैं।
पहला कांड हाँ।
बताइए, पेशाब करने का एक कांड नहीं है, कितनी बार कांड हो चुके हैं?
हम्म।
जो तो मीडिया ने जो दिखाया है है ना, समझना, नहीं तो ऐसे कितने वीडियो वायरल नहीं होते जो अंदर अंदर दब जाते हैं, समझिए।
हम्म।
उसके बाद उनको बाँध के उनको मारा जाता है, बताइए, बेल्टों से मारा जाता है, बताइए। आप आप कितनी कितनी चीजें बताऊँ मैं आपको। मणिपुर जल रहा है, कितनी बातें हुई, कितनी बार नरेंद्र मोदी जी मणिपुर गए, बता दीजिए आप, बताइए। मैं बता दूँ, इस देश का प्रधानमंत्री अपने आप को एक अहंकार में डूबा हुआ है, उसे पता नहीं है कि देश में चल क्या रहा है।
हम्म।
अरे हिम्मत है, हिम्मत है आज भी राहुल गांधी जी की कि जनता के बीच में भारत जोड़ो यात्रा के, के भारत जोड़ो यात्रा के समय जनता से मिलने का काम किया है। क्यों? क्योंकि देश की मीडिया नहीं दिखा रही। देश की मीडिया क्या दिखा रही है बताइए आप? छोटा सा कार्यक्रम दिखा देती है, आम चूस के खाने वाला वो रिकॉर्डिंग दिखा देती है। आप बताइए, इतनी बड़ी बड़ी यात्रा हुई है, पहले साढ़े चार हजार किलोमीटर की यात्रा, उसके बाद सात हजार किलोमीटर की, उसके बाद लोग कितने मिले हैं, गरीब से मिले। आप मुझे बताइए, डर तो राहुल गांधी जी को होना चाहिए, क्योंकि घर में राजीव गांधी जी के आपको पता होगा कि कैसे चितड़े उड़े।
हम्म।
ये कांग्रेस पार्टी, आप समझिए गांधी परिवार, उसके बाद इंदिरा जी के कितनी गोलियाँ लगी है, उसके बावजूद, बावजूद भी राहुल गांधी जी बिल्कुल ओपन के अंदर, ओपन जीप के अंदर चल रहे हैं। क्यों? मैं पूछना चाहता हूं क्यों, और जनता से पूछना चाहता हूं क्यों? इसलिए कि आज इस अहंकारी के आँखों के आंखें सामने, आँखों के आँखें बोलकर जनता की बात रखने वाला कौन है राहुल गांधी जी के अलावा? बताइए आप।
हम्म अच्छा जयप्रकाश जी अंत में आप तमाम दर्शकों को क्या कहना चाहेंगे? आदिवासी समाज का का जो अपमान किया गया है।
देखिए, मैं तो एक बात कहना चाहता हूँ, अपनी बात खत्म करने से पहले एक लाइन बोल देता हूँ।
हम्म। हम्म।
शिक्षा के जहाज बड़े शौक से डुबाए जा रहे हैं, स्कूलों को बंद करके लोग रैलियों में बुलाए जा रहे हैं।
हम्म।
तो कब तक फ्री के राशन का मजा लेता रहेगा ये आम, आम आदमी? तेरे बच्चे जिस्म से नहीं दिमाग से अपाहिज बनाए जा रहे हैं। आप समझ गए मेरी बात? उसके बाद भी मैं बता दूँ, आने वाली पीढ़ी के जो बच्चे हैं ना, उनके बच्चे स्कूल के बैग नहीं होंगे, झोला होगा जो नरेंद्र मोदी जी ने बोला है, और वो भीख मांगने पर मजबूर हो जाएँगे। आज मैं बता दूँ आपको।
हम्म।